आज मैं एलपन लीबे जस जली वाली टॉफी से आइस्क्रीम बनाने वाली हूँ मैंने 20 टॉफी ले ली है सभी टॉफी के रैपर को अलग कर ले और जली निकाल लेंगे मैंने सारी जली निकाल ली है अब हमें ब्लेंडिंग जार लेकर उसमें 20 जली एक गिलास पानी दो चमचीनी डाल लेनी है जार को बंद कर देना है हाई स्पीड पर जली को अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है अब आइस्क्रीम का लिकट बनकर त्यार हो चुका है मैंने मौल्ड में आइस्क्रीम का लिकट डाल लेना है मौल्ड को फ्रीजर में रख देना है 8 घंटे बाद मौल्ड को फ्रीजर से निकाल लिया है मौल्ड को पानी में टिप करके आइस्क्रीम निकाल लेनी है अब हमारी आइस्क्रीम बनकर त्यार हो चुकी है खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है